काम में आने वाला सबसे सामान्य तरीका फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है। इसमें चार डायोड होते हैं। तीन और चार के बीच न्यूट्रल के साथ डायोड एक और दो के बीच एसी सप्लाई दी गई है। डायोड दो और तीन के बीच डीसी पॉजिटिव आउटपुट और डायोड एक और चार के बीच नेगेटिव आउटपुट है। साइन वेव के पॉजिटिव हाफ़ में करंट डायोड दो से बहता है। लोड से होकर डायोड चार से गुजरता हुआ वापस ट्रांसफार्मर में आ जाता है। नेगेटिव हाफ़ में करंट डायोड तीन से बहता है, लोड से होकर डायोड एक से गुजरता हुआ वापस ट्रांसफार्मर में आ जाता है। ट्रांसफार्मर एसी साइन वेव भेज रहा है, लेकिन लोड में रिपल डीसी प्राप्त हो रही है, क्योंकि करंट का प्रवाह एक ही दिशा में है। उदाहरण के लिए इस सर्किट में हम ऑसिलोस्कोप पर रेक्टिफाइड वेवफॉर्म देख सकते हैं, लेकिन यह सपाट डीसी आउटपुट नहीं है। हमें फ़िल्टर जोड़कर इसे बेहतर बनाना होगा। रेक्टिफायर का प्रयोग करने से वेवफॉर्म में रिपल बन जाते हैं। इसे एक समान बनाने के लिए हमें फ़िल्टर की ज़रूरत पड़ती है। साधारण तरीका लोड के समानांतर में एक इलेक्ट्रॉनिक कैपेसिटर को जोड़ना है। वोल्टेज बढ़ने से कैपेसिटर चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉनों को स्टोर कर लेता है। फिर वोल्टेज घटने के दौरान यह उन्हें छोड़ता है, जिससे रिपल कम हो जाती है। ऑसिलोस्कोप हर पल्स का पीक दिखाएगा, लेकिन वोल्टेज ज़ीरो तक नहीं गिर सकती। यह धीरे धीरे कम होती है जब तक कि पल्स कैपेसिटर को फिर से चार्ज न कर दे। बड़े कैपेसिटर या कई कैपेसिटर का प्रयोग करके हम इसे और भी कम कर सकते हैं। इस सरल उदाहरण में आप देख सकते हैं कि जैसे ही आपूर्ति रुकती है, एलईडी बंद हो जाती है। लेकिन अगर मैं एलईडी के समानांतर में एक कैपेसिटर लगा दूँ तो यह जलती रहेगी, क्योंकि अब आपूर्ति रुकने के दौरान कैपेसिटर डिस्चार्ज हो रहा है और एलईडी को बिजली की आपूर्ति कर रहा है। इस सर्किट में मैंने लोड के लिए लैंप का प्रयोग किया है। ऑसिलोस्कोप रिपल वेवफॉर्म दिखा रहा है। जब मैं 10 माइक्रोफैरेड का छोटा कैपेसिटर जोड़ता हूँ तो वेवफॉर्म में थोड़ा सा अंतर दिखता है। जब मैं 100 माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर का प्रयोग करता हूँ तो हम देख सकते हैं कि वोल्टेज अब शून्य वोल्ट तक नहीं गिर रही है। 1000 माइक्रोफैरेड पर रिपल बहुत छोटे हैं। 2200 माइक्रोफैरेड पर लगभग स्मूथ हैं। यह कई इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों में प्रयोग करने के लिए ठीक है। हम कई कैपेसिटरों का प्रयोग भी कर सकते हैं। यहाँ हमारे पास 470 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है।
जिससे थोड़ा अंतर आया है। लेकिन अगर मैं समानांतर में दो कैपेसिटर लगाऊँ तो हम देख सकते हैं कि वेवफॉर्म काफी बेहतर हो गई है। कैपेसिटर का प्रयोग करते समय हमें आउटपुट के सामने एक ब्लीडर रजिस्टर लगाना चाहिए। यह एक उच्च मान वाला रजिस्टर है जो सर्किट ऑफ होने के समय कैपेसिटर को खाली कर देता है और हमें सुरक्षित रखता है। इस सर्किट में ध्यान दें कि जब मैं इसे ऑन करता हूं तो कैपेसिटर जल्दी से 15 वोल्ट से अधिक चार्ज हो जाता है। जब मैं इसे ऑफ करता हूं, डीसी आउटपुट 15 वोल्ट बना रहता है, क्योंकि अब कोई लोड नहीं है, इसलिए ऊर्जा कैपेसिटर में स्टोर है। अगर वोल्टेज बहुत अधिक हो तो यह खतरनाक हो सकता है। इस उदाहरण में मैंने आउटपुट के सामने 4.7 किलोग्राम का रजिस्टर लगाया है। कैपेसिटर 15 वोल्ट तक चार्ज होता है और जब मैं स्विच ऑफ करता हूं तो यह जल्दी से डिस्चार्ज हो जाता है। रजिस्टर में इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते रहते हैं जो कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर देते हैं। हम यह भी देखते हैं कि कैपेसिटर के बिना डायोड के वोल्टेज ड्रॉप के कारण आउटपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज से कम है। यहां हमारे पास एक सरल फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है। इनपुट पर 12 वोल्ट एसी है, आउटपुट पर 10.5 वोल्ट डीसी है। डायोड के कारण आउटपुट वोल्टेज कम है। हर डायोड में लगभग 0.7 वोल्ट का वोल्टेज ड्रॉप होता है। एक डायोड और एक एलईडी वाले सर्किट को देखते हैं। डायोड का मान लेने पर हम देख सकते हैं कि वोल्टेज ड्रॉप लगभग 0.7 वोल्ट है। फुल ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव हाफ में करंट को दो डायोड से और नेगेटिव हाफ में भी दो डायोड से गुजरना चाहिए, तो वोल्टेज ड्रॉप मिलकर करीब 1.4 से 1.5 वोल्ट हो जाता है। यही कारण है कि आउटपुट कम हो जाता है। हालाँकि अगर आउटपुट के सामने कैपेसिटर जोड़ दें तो हम देखेंगे कि आउटपुट इनपुट वोल्टेज से अधिक हो गया है। यह कैसे संभव है? ऐसा इसलिए है क्योंकि एसी इनपुट आरएमएस वोल्टेज को मापता है, जो पीक वोल्टेज नहीं होता है। कैपेसिटर पीक वोल्टेज तक चार्ज होते हैं और फिर इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देते हैं। चूँकि थोड़ा वोल्टेज ड्रॉप होता है, इसलिए आउटपुट पीक इनपुट से कम, लेकिन आरएमएस इनपुट से अधिक होता है। उदाहरण के लिए अगर हमारे पास इनपुट पर 12 वोल्ट आरएमएस होते तो पीक वोल्टेज 12 वोल्ट गुणे 1.41 मतलब 16.9 वोल्ट होती।
यहाँ पर और यहाँ पर 0.7 वोल्ट का ड्रॉप होगा। 16.9 वोल्ट से 1.4 घटाने पर 15.5 वोल्ट होगा। कैपेसिटर इस वोल्टेज तक चार्ज है। हालाँकि यह उत्तर अनुमान से दिया गया है। रिपल की मात्रा और डायोड के सटीक वोल्टेज ड्रॉप से इसका मान वास्तविकता में थोड़ा अलग ही होगा। लेकिन हम देख सकते हैं कि आउटपुट इनपुट से अधिक है। दूसरे आम फिल्टर में दो समानांतर कैपेसिटर को इंडक्टर के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। यह बड़े लोड वाले सर्किट में प्रयोग किया जाता है। पहला कैपेसिटर रिपल को स्मूथ करता है। इंडक्टर करंट में बदलाव होने से रोकता है और उसे स्थिर रखता है। दूसरा कैपेसिटर जो बहुत छोटा होता है, बची हुई रिपल को स्मूथ करता है। इसके अलावा हम वोल्टेज रेगुलेटर को आउटपुट से भी जोड़ सकते हैं। यह बहुत आम है और इससे इनपुट में थोड़ा बदलाव होता है, लेकिन आउटपुट वोल्टेज स्थिर रहता है। स्मूथ डीसी आउटपुट पाने के लिए रेगुलेटर के किसी भी तरफ कैपेसिटर लगा सकते हैं। यहाँ हम इसका वास्तविक रूप देख सकते हैं, जो 12 वोल्ट एसी सप्लाई से जुड़ा है और इसका आउटपुट 5 वोल्ट डीसी है। आप हमारे पिछले ट्यूटोरियल से स्वयं वोल्टेज रेगुलेटर बनाना सीख सकते हैं। इसका लिंक नीचे वीडियो विवरण में दिया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग के बारे में और सीखने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन के साथ साथ engineeringmindset.com पर फॉलो कर सकते हैं।